बहुत सारे जगह पर जमीन सर्वे अधिकारी पैसा लेते हुए धरा रहे हैं। चलिए आप पहले प्रूफ देख लीजिए, फिर वीडियो में हम आगे बात करेंगे।
आपके बाएं पॉकेट में four E L two one one five nine four का नोट है, निकाल के हमको दे दीजिए इज्जत से एकदम। ये नोट जो है ना, ये नंबर देख लीजिए, बाएं पॉकेट में निकाल के हमको दे दीजिए। आप आप पैसा दिए हैं ना? कितना पैसा दिए हैं?
पाँच सौ का नोट है।
पाँच सौ का नोट है, दे दीजिए पैसा इनको,
पैसे
दे दीजिए, दे दीजिए, ठीक, सारा रिकॉर्ड है मेरे पास, दे दीजिए आप पैसा दीजिए, आप दीजिए इनको रिटर्न कर दीजिए पैसा।
ठीक है सर, ठीक।
काम करिए ईमानदारी से, ठीक है?
ठीक है।
हाँ तो हो जाएगा, आप दीजिए पैसा इनका रिटर्न कर दीजिए।
ये है।
नोट खोलिए, नोट खोलिए, इसका इसका नंबर मिलाइए, इधर आइए, दिखाइए। ये नोट का number four E L two one one five nine four, यही नोट दिए थे ना? चलिए उनको रिटर्न करिए। पैसा आपको लेने का अधिकार है?
नहीं सर।
क्यों लिए?
दिए हैं।
तो गलती।
तो यहाँ तक आपने देख लिया है तो ये तो क्लियर हो गया होगा कि जमीन सर्वे कर्मचारी, अधिकारी, यामीन सब लोग पैसा ले रहा है। चलिए अब हम समझते हैं पैसा कौन लोग दे रहा है। थोड़ा यहाँ पर हम विस्तार से समझेंगे और आपको सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। और उससे पहले आप चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर लीजिए। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम समझते हैं सबसे पहला पॉइंट जो है कि कौन लोग इनके जाल में फंस करके पैसा देते हैं। पहला पॉइंट है जो लोग अशिक्षित हैं, जो पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं और पुअर फार्मर यानी कि जो लोग गरीब किसान हैं वही लोग इनको पैसा देते हैं। सेकेंड में है जमीन का दलाल, जिसे ब्रोकर कह लीजिए, तो इनका तो काम ही है दे करके किसी भी प्रकार का जो मैटर होता है उसको सॉर्ट आउट करना। फिर तीसरा पॉइंट आता है जिनका जमीन का म्यूटेशन नहीं किया गया हो तो उनका भी यहाँ पर बहुत बड़ा रोल होता है। रोल कहने का मतलब जैसे आपका म्यूटेशन नहीं हुआ है और आप चाह रहे हैं कि अपने नाम से सर्वेक्षण करा ले बिना म्यूटेशन के, विदाउट म्यूटेशन के, तो उस कंडीशन में आप भी चाहिएगा कि कुछ दे और अपने नाम पे करा ले, तो यहीं से स्टार्ट होती है और इनका भी रोल इसमें बहुत ही अहम होती है।
तो ये लोग यो सॉरी ये लोग भी होते हैं, तो इनका भी पैसा देने में बहुत बड़ा ही योगदान होता है। चलिए अब चौथा जो पॉइंट है, जिनके पास से पेपर में कमी है ये लोग भी देते हैं। पांचवा है, जिनका जो दस्तावेज पर खाता खिस्सा रकबा ये सब जो है इसमें कुछ त्रुटि आ जाती है, तो ऐसे व्यक्ति भी कुछ दे करके अपना काम करवाना चाहती है। फिर छठा जो पॉइंट है, जिनके पास से फर्जी डॉक्यूमेंट है, ओरिजिनल पेपर ही नहीं है, जैसे उनके पास नहीं तो कोई ओरिजिनल दस्तावेज है, नहीं उनके पास से कोई खतियान है, लेकिन उनके पास से कोई फर्जी वगैरह पेपर है, तो वैसे लोग भी दे करके करवाना चाहती हैं। अगला जो पॉइंट है, जिनके पास ज़मीन का वास्कित पर्चा है, तो उनका भी इसमें अहम रोल होता है, क्योंकि वो चाहता रहता है कि किसी भी प्रकार से जल्द से जल्द जो ये ज़मीन है हमारे नाम से बन जाए, तो उनका भी इसमें अहम रोल होता है देने में। जो लोग सरकारी ज़मीन पे रह रहे हैं, उनके पास से खुद का ज़मीन नहीं है और ये चाहते हैं कि ये मेरे नाम से ही हो जाए, तो इनका भी इसमें अहम रोल होता है। तो ये हमने आपको जो लोग देते हैं पैसा इनका नाम बताया। अब यहाँ पर हम समझेंगे कि किन लोगों को इसमें नहीं लगता है एक भी पैसा और किन को यहाँ पर बेनिफिट हो रहा है। अब हम समझते हैं थोड़ा सा विस्तार से। और आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी सही जानकारी होता है हमेशा बताने का प्रयास करते हैं और करते रहेंगे। जिनके पास पैसा पावर, ये लोग कभी भी पैसा नहीं देते हैं, फिर भी इनका काम होता है, जो चाहे वो होता है, जैसे चाहे वैसे होता है। मेरे कहने का मतलब है कि इनका जो अधिकारी आता है उनसे डायरेक्ट कनेक्शन होता है, तो उनको अगर कुछ नहीं भी देता है फिर भी उनका काम होता ही होता है। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि आप ये बात अच्छा से समझ गए। चलिए अब समझते हैं इन फ्रॉड अधिकारी, घुसखोर अधिकारी से कैसे बचे।
यानी कि अब जब सर्वेक्षण स्टार्ट होने वाली है तो आपको अपने जो मौजा है वहाँ पर अगर कोई अधिकारी आता है तो आपको कैसे उनसे बचना है, कैसे बिना कोई पैसा दिए काम करवाना है। सबसे पहला पॉइंट, आपको अपना जो भी पेपर है सबको सही कर रखना है। अगर कुछ गलती हो तो सुधार करा लेना है। यानी कि अगर आप सर्वेक्षण से पहले जो भी पेपर में त्रुटि हो, गलतियाँ हो, आप अगर उसमें सुधार कर लेते हैं तो आपके लिए यहाँ पर बहुत ही बेटर होगा और आपको यहाँ पर कुछ भी देना नहीं पड़ेगा। सेकंड पॉइंट, प्रपत्र टू और थ्री को भर करके ऑनलाइन आप इसे ऑनलाइन ही फॉर्म को भरना है। देखिए, अब ऑनलाइन कहने का मतलब पहले आपको ऑफलाइन भरना होगा। ऑफलाइन भरने के बाद आपको क्या करना होगा, उस फॉर्म को अपलोड करना होगा। तो ऑनलाइन अपलोड करके सिविल पर जा करके जमा करें। वैसे कोई अगर अमीन आता है और आपके घर पे बोलता है कि आप दे दीजिए पेपर और उसके बदले कुछ पैसा मांगा जाता है, तो ये बिल्कुल भी गलत तरीका है, लीगल नहीं है। तो आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें, ठीक है। आप अपना पेपर जो है सिविल में जा करके ही जमा करें, किसी और के पास बिल्कुल ना करें। मान लीजिए अगर वो नहीं कर पाता है जमा शिविर में, फिर आपका वहाँ पर जो सर्वेक्षण है होगा ही नहीं, ठीक है। आ, उसके बाद अगला जो पॉइंट है, आ, फिर भी कोई अधिकारी जो है आ, अगर पैसा मांगता है तो आपको क्या करना है, D L R S dot in जो साइट है तो यहाँ पर आपको आना है। वहाँ आने के बाद नीचे आपको एक हेल्पलाइन नंबर का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर पे आपको कांटेक्ट करना है और यहाँ से आप अपना शिकायत दर्ज कर सकते हैं। और आपको जो भी परेशानी है, जैसे आपसे पैसा मांगा जा रहा है तो आप उनको बता सकते हैं सर यहाँ पर सुविधा अवेलेबल है, ठीक है। और इसी के लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है। फिर अगला जो पॉइंट है, ओरिजिनल पेपर कभी भी अधिकारी को न दे, ठीक है, क्योंकि आपको ओरिजिनल देने का अलाउ नहीं है। आप जब भी दे तो फोटो स्टेट करा कर ही दे, क्योंकि ओरिजिनल मान लीजिए अगर सर्वेक्षण में कोई गलतियाँ हो जाती है तो आपके पास से ओरिजिनल पेपर रहेगा तो फिर सर्वेक्षण के बाद भी उस पर आप केस कर सकते हैं। सो आप ओरिजिनल पेपर बिल्कुल भी ना दें। फिर यहाँ पर अगला जो पॉइंट है, अमीन से प्लॉट पर सामने रहकर मापी कराएं, अन्यथा गलतियां हो सकती हैं। यानी कि जब भी आपका जो प्लॉट है मापी के लिए जाए तो आप खुद वहां पर जाए, सामने रह कर के फिर कराएं, अन्यथा हो सके तो गलतियां भी हो सकती हैं। फॉर्म जमा करने के बाद रसीद अवश्य लें। जब भी आप प्रपत्र टू और थ्री जमा कीजिएगा वहाँ पर अपना डॉक्यूमेंट लगा करके उसके बाद आपको अपना वहाँ से रसीद अवश्य ही ले लेना है, ठीक है। सो मैंने आपको लगभग सारी जानकारी बता दी है और आप इस वीडियो को फुल वॉच किए हैं इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।